राम नाम के चमत्कार। राम से बड़ा राम का नाम क्यों माना जाता है? यह कहानी इस वाक्य को सिद्ध करती है। हनुमान जी श्री राम के सबसे प्रिय भक्त हैं। क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि श्री राम को हनुमान जी को मृत्यु दंड देना पड़ा? कहा जाता है कि जब श्री राम अयोध्या के राजा बने तो उनकी सभा में बहस हुई कि राम बड़े या फिर राम का नाम बड़ा। नारद जी कहते थे कि राम का नाम बड़ा और बाकी सभी सभाजन कहते थे कि राम बड़े। अपने वचन को सिद्ध करने के लिए नारद जी ने एक युक्ति लगाई। जब हनुमान जी सभा में आए, उन्होंने हनुमान जी को सभी ऋषि मुनियों को प्रणाम करने के लिए कहा, लेकिन महाराज श्री विश्वामित्र के बारे में उन्हें कुछ नहीं बताया, इसलिए उन्होंने प्रणाम नहीं किया। उधर विश्वामित्र जी को जाकर बोल दिया, हनुमान जी ने आपको प्रणाम नहीं किया, उन्होंने आपका अपमान किया है। विश्वामित्र जी ने श्री राम से कहा कि हनुमान ने मेरा अपमान किया है, इसे मृत्यु दंड दे दो। जब हनुमान जी को पता लगा कि श्री राम जी उन्हें मृत्यु दंड देने वाले हैं तो वह एक पेड़ के नीचे जाकर बैठ गए और राम राम की धुन जपने लगे। राम नाम रटते रटते उनका ध्यान लग गया। जब श्री राम जी वहां पहुंचे तो उन्होंने हनुमान जी पर बहुत से तीर चलाए, पर हनुमान जी का एक बाल भी बांका नहीं हुआ। लेकिन अपने गुरु की आज्ञा को पूरा करने के लिए राम जी ने उन पर ब्रह्मास्त्र भी चलाया, लेकिन वह भी विफल हो गया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हनुमान जी लगातार राम राम जप रहे थे। ऋषि वशिष्ठ ने फिर ऋषि विश्वामित्र से कहा कि आप राम को इस धर्म संकट से निकाल दो। हनुमान राम राम रट रहे हैं, इसलिए हनुमान का एक बाल भी बांका नहीं हो रहा। उधर श्री राम अपने गुरु की आज्ञा पूरी ना कर पाने के कारण परेशान थे। फिर विश्वामित्र ने श्री राम को अपने वचन से मुक्त कर दिया। फिर नारद जी ने बताया कि हनुमान जी ने ऋषि विश्वामित्र का अपमान नहीं किया। मैंने जानबूझकर उन्हें ऋषि विश्वामित्र के बारे में बताया ही नहीं था, क्योंकि मैं सिद्ध करना चाहता था कि राम से बड़ा राम का नाम है, और इस बात को राम भक्त हनुमान से बढ़कर और कौन सिद्ध कर सकता है। जो राम नाम जपते हैं उनका कोई बुरा नहीं कर सकता। उस दिन सिद्ध हो गया कि राम से बड़ा राम का नाम है। जय श्री राम।